आपको एक जानकरी देना चाहता हूं में कि वैसे तो हमारे देश की सरकार के द्वारा लोगों की बीमारियों को ठीक करने के लिए एलोपैथी की चिकित्सा व्यवस्था के हजारों हॉस्पीटल, प्राइमरी हेल्थ सेंटर, कम्यूनिटी हेल्थ सेंटर चल रहे हैं और भारत में करीम 18.000.000 डॉक्टर अपने चिकित्सा के द्वारा सेवाईं दे रहे हैं लेकिन हमें ऐलोपैथी चिकित्सा के द्वारा जो सेवाईं मिल रही हैं इन में बहुत बड़ा भोटाला है और इसमें बहुत बड़ी वेजमानी हैं आपको मैं कहूंगा तो हिरानी होगी कि एलोपेटी चिकितसा व्यवस्था में भारत देश के 18 लाख डॉक्टर जो रात दिन काम कर रहे हैं उन डॉक्टरों के द्वारा जो दवाएं आपको खिलाई जा रही हैं वो दवाएं इतनी खराब हैं कि दुनिया में कोई उन्हें नहीं खाता और दुनिया जे देशों की सरकारों ने उन दवाओं को सालों पहले बंद कर दिया जो दवाएं दुनिया में बिकती नहीं हैं जो दवाएं दुनिया में मरीजों को खिलाई नहीं जाती जो दवाएं दुनिया में पैदा नहीं करी जाती उत्पादन जिनका बंद है ऐसी हजारों दवाएं भारत में बिक रही है मैं नाम लेके आपको कुछ दवाओं के बारे में कहूंगा एक दवा है जिसका नाम है वोवेरॉन ये वोवेरॉन नाम की दवा दुनिया के पचास देशों में बंद है अमेरिका में, कनाडा में, जर्मनी में, फ्रांस में, डेनमार्क में, नौर्वे में, बेल्जियम में, स्कॉटलेंड में, आयपलेंड में, इंगलेंड में ऐसे 50 देशों में वोविरोन बंद है लेकिन भारत में सबसे जादा ये दवा हमें खिलाई जाती है जब हमें बुखार आता है और शरीर में दर्द होता आपने अगर ये पूछा कभी कि ये दवा क्यों बंद है दुनिया के देशों ने क्यों इसको बंद किया है तो मैंने इसके बारे में जब रिसर्च किया तो पता चला कि वोविरोन दवा का सबसे बुरा साइड इफेक्ट हमारी किड्नी पर होता है अगर आपको तीन या चार इंजेक्शन वोविरोन के दे दिये जाए किसी भी दिन एक सार सुबह दुपहर शाम राद तो निन्यान के प्रतिशत पक्का मान लीजे कि आपकी किड्नी डैमेज हो जाए भारत में लाखों लोगों की किड्निया खराब हुई है इस वोविरोन दवा के इंजेक्शन के चलते और वो लोग बिचारे दर-दर भटकते रहते हैं मैं पिली योगपी ठरिद्वार में रहता हूँ वहाँ सेकडों मरीज रो जाते हैं जिनकी किड्नी फेट हो गई है और जब हम उनकी केस हिस्ट्री लेते हैं तो पता चलता है कि ज़्यादातर मरीजों को भोविरोन दिया गया और उसके बाद उनकी किड्नी खराब हो गई दुनिया के पचास देशों में इसी कारण से वोविरोन द्वा को बंद किया हुआ है एक और द्वा है जो दुनिया के 80 से ज़्यादा देशों में बंद है लेकिन हमें वो द्वा बहुत खिलाई जाती है उसका नाम है कुलो किनॉल कुलो किनॉल एक दवा है जो आपको डाइरिया और डीसेंट्री होने पर खिलाई जाती है लेकिन दुनिया के 80 देशों में ये दवा बंद है क्योंकि इस दवा से आतों में घाओ हो जाता है और धीरे धीरे वो आतों का घाओ कैंसर तक बढ़ सकता है और बहुत सारे लोग आतों के कैंसर के मरीज हो जाते हैं इस खतरना किलो किनॉल दवा को खाके और एक दवा है जिसका नाम है क्लोरेम फैनीकॉल और इसके साथ एक विकने वाली दवा है स्ट्रेप्टोमाइसिन क्लोरेमफैनिक और स्ट्रेप्टोमाइसिन का कॉम्बिनेशन दुनिया के सौ देशों ने बंद कर रखा है लेकिन भारत में ये दवा धरमले से विक रही है और आपको खिलाई जा रही है आपके मन में सवाल आएगा ऐसी कितनी दवाएं है जो भारत में खिलाई जा रही है और दुनिया के देशों ने उनको बंद कर रखा है इस विशैपर मैं पिछले 20 साल से शोद कर रहा हूँ और मुझे बहुत हैरानी है बहुत तकलीफ है ये बताते हुए कि करीब 84 हजार दवाएं है जो हमें खिलाई जा रही है जो ततकाल बंद कर देगी चाहिए दुनिया की एक संस्ता है जिसका नाम है विश्व स्वास्त संगठन वर्ड हिल्थ और्गिनाइजेशन उनका कहना है कि भारत के सभी मरीजों को मात्र 350 दवाओं की जरूरत है लेकिन भारत देश में 84 हजार दवाएं बिक रही है अब सारे 300 दवाओं की हमें जरूरत है जो Essential Medicine मानी जाती है लेकिन भारत में 84 हजार दवाएं बिक रही है जिनकी हमें कोई जरूरत नहीं है हमारी बीमारियों में उनका कोई योगदान नहीं है ठीक करने में फालतू में वो दवाएं हमें खिलाई जाती है आप पूछोगे जी क्यों खिलाई जाती है ये दवाएं फालतू में इसका एक मातर उत्तर है कमीशन खोरी हमारे भारत में दवाओं के व्यापार में जितना कमीशन है शायद उतना तो हत्यारों के व्यापार में भी नहीं है दवा बनाने वाली कुछ कमपनियों पर मैंने केस स्टडी किया एक कमपनी है उसका नाम है फाइजर एक company उसका नाम है Johnson & Johnson एक company उसका नाम है Sivad आहेगी एक company उसका नाम है Sanados एक company उसका नाम है Parc Davis एक company उसका नाम है German Remedies ऐसी 20 company ऌपर मैंने case studies किये तो पता चला कि इन company उंका दबाँ देचने के छेत्र का मुनाफ़ा 20-20,000 प्रतिशत का है। दुनिया में ऐसा कोई व्यापार नहीं है जहां 20,000 प्रतिशत का मुनाफ़ कमाया जा सके। हदियारों के व्यापार में भी अब इतना मुनाफ़ नहीं है 20,000 प्रतिशत का। लेकिन दमाओं के व्यापार में 20,000 प्रतिशद 25,000 प्रतिशद 30,000 प्रतिशद के मुनाफे हैं और ये मुनाफ़े इन कंपनीों को जब होते हैं तो कंपनियां भरकूर कंशन देती हैं टॉक्yez लोगों को, चैनिस्ट और डुगिस्ट को और मैडिकल रिप्रेजंटेटिव को एक मैडिकल रिप्रेजंटेटिव होता है जो कमपनियों का प्रचार करने के लिए डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर को वो दबा लिखने के लिए जब कन्विंस करता है तो उसका सबसे बड़ा अधार होता है कमीशन प्रचार करने के लिए डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर को वो दबा लिखने के लिए जब कन्विंस करता है तो उसका सबसे बड़ा आधार होता है कमिशन इसमें जामून की गुठली का पाउडर मिला ले जामून की गुठली माने जामून बजार में मिल रहा है इस समय आप दो-चार किलो खरीद ले फिर उसको खा ले गुठली निकलेगी उसको धूप में सुखा ले सुखाने के बाद उसको पीस कर पाउडर मना ले इसके बाद आपके घर में एक दवा है करेले की सबजी आप रोज खाते हैं ये करेले के छोटे-चोटे टुकले करें धूप में सुखाएं और इसको पीस कर इसका पाउडर मना ले और अANT में नीम के पेड़ पर एक फल लगता है जिसको निमॉली कहते हैं उसकी गुठली निकाल कर उसको सुखा ले और उसका पाउडर बना ले मैथी गाने का पाउडर, जामुन की गुठली का पाउडर, करेले का पाउडर और नीम की गुठली का पाउडर मैथी गाना, करेला, नीम और जामुन ये चारो के पाउडर को पीस कर बराबर मात्रा में एक दब्बे में भर के रखनें, मिक्स करें और भर के रखनें डब्बे में, बस यही दवा है, आप इस दवा का उप्योग करें, एक चम्मा सुबह, एक चम्मा शाम, खाली पे गरम पानी के साथ, अब इसको ऐसे नियम बन काले के खाने से एक गंटे पहले सुबह ले ले ले, एक चम्मच, खाने से एक गंटे पहले शाम को ले, बहुत आराम से आपकी शुगर को यह ठीप कर देगा, लगब तीन-चार महीने लगातार इसको सेवन कर लें, और उसके बाद अपना बलड टेस्ट कराएं, यूरीन जैसे ही आपको लगे कि शुगर नॉर्मल हो गई है, फिर इसको आप बंद कर दें, जादा इसको लेने की ज़रूरत नहीं है, तो भोजन नहीं है, लगब चार महीने में आप देखेंगे, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे, एक ही कंडिशन में, ये बीमारी प के साथ कुछ और भी दवाओं को खाना पड़ता है, तब जाकर डाइबिटीज को हम कंट्रोल कर पाते हैं, और थोड़ा लंबे समय के इलाज के बाद वो ठीक होती है, जिनको जन्म से डाइबिटीज नहीं है, उनकी तो बहुत जल्दी ये दवा ठीक कर देते हैं, और किस के गंटा प्राणायाम कर लिजे, आदा गंटे कपालपाती, आदा गंटे अनलोग मिलो, अगर आपने एक गंटे प्राणायाम रोज किया, और ये जो पाउडर मैंने बताया ये ले लिए, तो दो महीने में ही आपकी सुगर ठीक हो जाए, और दो महीने बाद आप देखना चेक करा लेना बलड को और यूरीन को अगर आपको लगता है जिट शुगर अब ठीक है लगबग 150-160 तक आ गई है खाने के बाद की शुगर तो दवा तो तुरन बन कर देना प्राणायाम चालू रखना और इस प्राणायाम को अपने जीवन का अगर आपने हिस्सा बना लिया तो आगे का पूरा जीवन आपका शुगर फ्री बीतेगा आप नॉन डाइबिटिक होंगे और आपकी जीवन भर की तकलीफ खतम हो जाएगे हमने तो कई बार देखा कि जिन मरीजों की शुगर ठीक होई है इस दवा की मदद से और प्राणायाम से उनको शुगर ठीक होने के बाद 200 ग्राम चीनी खिला के देखा है फिर भी उनकी शुगर का लेवल नहीं बढ़ता है इतनी प्रभावकारी ये दवा है ये हमारे घर में उपलब्द है बहुत सस्ती है कॉस्ट फ्री लगबग है टैक्स इस पर कुछ भी नहीं है साइड इफेक्ट इसके कुछ नहीं है और इसकी एक्सपाईरी डेट कुछ नहीं है दूसरों को बताएं ऐसी मेरा निवेदन है एक और बीमारी है जिसके लिए आप अपने घर में खुद इस्तेमाल करें दवा है वो आपको फिर्दैग हाथ हुआ है और डॉक्टर ये कहता है कि आपको ब्लॉकेज है कभी वो 70% हो सकता है कभी 80%, कभी 90%, कभी 99% और डॉक्टर आपको बार बार ये कहेगा आप ऑपरेशन करा लो एंजियो प्लास्टी करा लो बाइपास करा लो मेरा निवेदन है कि आप इस चक्कर में नाफस है क्योंकि एंजियो प्लास्टी का एक भी ऑपरेशन करने वाला डॉक्टर आपको ये गारंटी नहीं दे सकता कि दुबारा आपको हर्ट अटेक नहीं आएगा भाईपास सरजरी का operation करने वाला कोई डॉक्टर ये गारंटी नहीं देगा कि आपको दुबारा अटेक नहीं आएगा कई बार तो यह देखा गया है कि सबेरे ओपरेशन कराया शाम को दुबारा अटेक फिर आगे और ये ओपरेशन में होता क्या है वो आप जिरा जान लें तो आपको खुद अन्लाजा लगेगा कि ये कितना फाल्ट हो ओपरेशन है एंगियोप्लास्टी में क्या करते हैं एक स्प्रिंग आपके हर्ट की आर्ट्रीज में डाली जाती है हिर्दय को रख्त देने वानी एक वाहिका है और हिर्दय से रख्त ले जाने वानी एक दूसरी वाहिका है हिर्दय का काम क्या है रख्त का लेना और देना हिर्दय शब्त संस्क्रिप का शब्द है और संस्क्रिप की दो धातूँ से मिलकर बनाएं री एक संस्क्रिप धातू है जिसका मतलब होता है लेना और दय दूसरी संस्क्रिप धातू है जिसका मतलब है देना री दय लेना देना लेना देना लेना देना करे वो हिर्दै किस चीज का लेना देना करे रक्त का, खून का तो हिर्दय रक्त लेता है और वापस आपको देता है तो रक्त ले जाने वाला जो रास्ता है इसमें कहीं रुकावट अगर आई तो उस रुकावट को ठीक करने के लिए दॉक्टर के पास कोई दवा तो है नहीं वो करता क्या है उस रुकावट में एक स्प्रिंग डाल देता ताकि रक्त ले जाने वादी नवी थोड़ी चौड़ी हो जाए और रक्त आसानी से जा सके ये स्प्रिंग वही होती है जो बॉल पैन में होती है आपने बॉल पैन की स्प्रिंग देखी है उसी पर मेडिसिन का कोट करते है स्टेनलेस स्टील से बनती है बॉल पैन वाली ही स्प्रिंग है बस उसके उपर मेडिसिन का कोट है और आपको बहुत आश्यल लगेगा ये सुनकर कि ये स्प्रिंग 10 रुपई में बनती है और जब आपके हिर्दे में डाली जाती है तो डॉक्टर डेड़ से 2 लाख रुपई का बिल बनाता है और कई डॉक्टर तो इतने बेइमान है कि इस स्प्रिंग को बीच से काट के 2 कर देते हैं और वो दो ऑपरेशन का चार्ज आप से वसूब लेते हैं 3 लाख रुपई दे दे मैंने दो इस्टंट डागे था और ये जो स्प्रिंग डाली जाती है ये थोड़े दिन में बेकार हो जाती है क्योंकि जहां तक स्प्रिंग पड़ी हुई है वहां तक तो रख्ट का प्रवाँ ठीक है लेकिन स्प्रिंग के आगे और पीछे फिर रुकावट आ जाती है और ये स्प्रिंग पूरी बेकार हो जाती है तो आपको दुबारा ओपरेशन कराना पड़ता है और दूसरी बार फिर देड़ से तीन लाग रुपए खर्च होता है तो आप बूलोगे जी क्या करना चाहिए बात तो सीदी सी ये है कि आपके हिरदय के रख्ट में वुकावट करने वाली जो टेंडेंसी है उसको खतम करिए ब्लड में एक टेंडेंसी होती है रख्ट में एक टेंडेंसी होती है और उसके कारण रुकावट बढ़ती है कच्रा आजाता है रख्ट में तो वो टेंडेंसी खतम कर दीजे तो हमेशा के लिए आप ठीक रहें तो आप बूलेंगे फिर क्या करें इस रक्त की टेंडेंसी को खतम करना है कि रुकावट ना आए इसके लिए एलो पैथी के पास कोई इलाज नहीं है इसको विनम्रता पूरवक्त मैं आपसे कह रहा हूँ एक भी इलाज नहीं है उनके पास कि आपके रक्त में रुकावट ना आए मैं आपको एक सरन उधारंट से ये समझाओ आपके घर के आगे पानी निकलने के लिए एक नाली बह रही है मानने के और इस नाली में कोई रुकावट आ गई तो क्या होने वादा है पानी इधर उधर से बहेता तो आप क्या करेंगे आपसे अगर मैं पूछू कि आपके घर का गंदा पानी निकलने वाली नाली में रुकावट आ गई है अब इस रुकावट को आने के बाद आप क्या करोगे एक रास्ता है कि नाली तोड़कर दूसरी नाली बनवाओगे और दूसरा रास्ता है कि नाली में जो कच्रा फस गया है इसकी सफाई करोगे कौन सी चीज अच्छी है आपके घर से गंदा पानी निकलने वाली जो नाली है इसमें कच्रा फ़स गया है इस कच्रे को साफ करोगे या उस नाली को तोड़ कर नई नाली बनाओ आप रोगे जी कच्रा साफ करेंगे तो हर्ड के लिए भी यही विकल्क है ये पुरानी नाली तोड़ कर नई नाली बनवाना माने आपरेशन कराना और कच्रे की सफाई करके नाली को ही साफ कर देना माने आयर वेट की पद्धिती में जाना अब आप पूछो रहे जी क्या कच्रा है हमारे रक्त में जो रुकावट पैदा कर रहा है इसी कच्रे का नाम है कॉलेस्ट्रॉल आपके शरील में जरूरत से ज़्यादा NDL माने लो डेंसिटी लिपो प्रोटीन और VLDL वेरी लो डेंसिटी लिपो प्रोटीन बढ़ गया है इसी ने आपके रक्त में रुकावट लाई है तो आप क्या करो NDL और VLDL को कम कर लो माने कच्रे की सफाई कर लो माने रक्त को शुद कर लो माने रक्त का शुदी करन कर दो अब आप ये पूछो कि रक्त को शुद करना कच्रे को हटाना रक्त में से इसके लिए आयरुवेद में क्या दवा है तो आयरुवेद की सबसे अच्छी दवा आपके घर में है उसका नामे घिया उसका नामे लौकी उसका नामे दूधी उसका नामे सोरेकाई उसका नामे कुंबरकाई उसका नामे सोतेकाई अलग-अलग भाशाओं में अलग-अलग नाम है आपके पंजाबी में शायद धिया कहते हैं उसको हम लोग हिंभी में लौकी कहते हैं उसको मराथी में उसको दूधी कहते हैं गुजराती में भी उसको दूधी कहते हैं कन्नर में उसको सोरे काई कहते हैं तमिल भाशा में उसको सोते काई कहते हैं, अलग-अलग भाशाओं में अलग-अलग नाम है इसके लौकी के, लौकी माने गिया, ये आपके घर में है, ये खून को सबसे तेजी से शुद्ध करता है, और ये खून के सारे कचरे को निकाल देता है, माने खून में जो में तकलीफ है, आप उनको बोलो, ऑपरेशन ना कराएं, ये का रस को है, ऑपरेशन में तीन लाग रुपए क्यों बरबाद कर रहे हो, ये के रस में पांसो रुपए में ही आप ठीक हो जाओगे, इससे जादा खर्च नहीं होने वाला आपका, अब आप बोलेंगे, ये का रस कैसे निकालें, ये का रस निकालने का तरीका है, कि उसका छिलका ना उतारें, छिलके को साबुत रखें और रस निकालें, ये के छोटे-छोटे टुकडे करें, मिकसर में, जूसर में उसको क्रेश कर लें, रस निकलाएगा, अब इस रस में थोड़ा तुलसी पत्ता मि रहें पीसकर तीनों को पी indeed है कर अब का त्यार है इसको पीना है रोज सुभा लिख स्ड़ाओं ऑपनी कुछ तखलीप हो खाता खाने के और गंदे के बाद या नाश्डा करने के से निकल जाएंगे, आपका कॉलेस्ट्रोन ठीक हो जाएगा, प्राइ गिलिसराइड़ स्ची को जाएगे, आपका हाई ब्लट प्रशर है वो एक्दम सामन में हो जाएगा, आपके शरीम में खूल में कहीं भी कोई रुकावट है, वो रुकावट इससे निकल जाएगा. और मेरा एक दूसरा सुझाओ है आपको कि आप ये जो घीय का रस पिएंगे इस घीय के रस के साथ-साथ रोज एक घंटे प्राणायाम कर लीजे तो और जल्दी ठीक हो जाएगा खाली घीय का रस पिएंगे चार से पांच महीने में ठीक होगा लेकिन प्राणायाम साथ में कर लेगे तो देड़ दो महीने में हिर्दय आपका चीक हो जाएगा प्राणायाम में सबसे ज़्यादा कपाल भाती और अनलोग विलोग ये दो प्राणायाम आप कर लीजे और इन प्राणायाम को सिखाने के लिए हमारी योग कख्षाएं यहां चलती है उसमें आप आजाएएँ सीख लीजे और फिर वही करिए दो महीने बाद आपके हिर्दय को चेक कर लीजे कि अभी दुरस्त हो गया कि नहीं हो गया तो आप दो लोगे हिर्दय को चेक कैसे करेंगे डॉक्टर के पास तो जाना ही पड़ेगा एंजियोग्राफी तो करानी ही पड़ेगी एंजियोग्राफी कराने की ज़रुत नहीं है घर में ही आप चेक कर सकते हैं कि आपका हिर्दय ठीक हुआ या नहीं हुआ तो क्या करें इसके लिए बहुत सरन तरीका बताता आपके घर की सीडियों को चड़िये एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नौदस आराम से चड़ते जा रहे हैं अगर सीडियां और छट पर पहुँच गए तो समझ लीजे हिर्दय बिल्कुल ठीक है और जो सीडियां चड़ने में रुकावट आ रही है सांस फूल रही है दम फूल रहा है आपको खड़ा होना पड़ता है बैठना पड़ता है तो समझ लो अभी भी ब्लॉकेज है और वो निकला नहीं है सीडियां चड़कर देख लो सबसे आसान तरीका है हिर्गय को चेक करने को सीवनिया सब के घर में आप बच्चों की तरह से खटखट-खट-खट सीवनिया चड़ जाओ तो समझना हिर्गय एकदम सुरक्षित है और नहीं चड़ पा रहे हैं तो फिर थोड़े दिन ये घिया का रस और पी लो दो महीने पिया और एक महीने पी लो तीन महीने बाद फिर चेक कर लो और लगता है कि ठीक हो गया तो रस बंद कर देना नहीं लगता है तो फिर और एक महीने पी लेना इसमें मुश्किल तो कुछ नहीं side effect कुछ नहीं है extra heat rate भी नहीं है इसकी और ये सस्ते से सस्ता आसानी से हर घर में उख लगत है अब बहुत सारे लोगों को मैंने ये कहते सुना है कि आजकल गिया का रस पीने में खत्रा है क्योंकि उसमें injection लगा जेते हैं oxytocin का injection लगा जेते हैं तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ कि गिये में injection लगा है या नहीं लगा है इसकी पहँचान आप कर लो और ये पहँचान आप खुद कर सकते हो देखकर तो पहँचान नहीं होगी अगर आप गिया देखकर पहँचान करोगे तो नहीं कर पाऊगे तरीका दूसरा बताता हूँ गिया को हाथ में ले दो और नाखुन उसमें दवा उता हुटे का नाखुन उसमें दवा दो गिये में अगर नाखुन आपका जल्दी से घुश गया अंदर तो समझना गिया एक तम शुद है और ये नाखुन अगर घुश नहीं रहा है तो समझना गिया में इंजेक्शन लगा दिया है ये ऑकसी टोसिन का इंजेक्शन जब गिया में लग जाता है तो उसकी जो तवचा है वो बहुत कठोर हो जाती है और उसमें नाखुन घुशना मुश्किल हो जाए और जब तक गिये में इंजेक्शन नहीं लगा है तब तक उसकी तोचा बहुत नरम और मुलाहिम होती है बापुन आसानी से गुज़ जाए तो इस तरीके से आप परिक्षाँ कर लो और शुक्त गिया है वो आप घर में ले आओ और मेरा तो एक सुझाओ है घिया अपने घर में लगा लो आपके घर में छोटा सा गंबला है न उसमें ही घिया लग जाएगा क्योंकि घिये की जड़ कोई बहुत दूर तक नहीं जाती है घिया जो है ना क्रीपर है बेल वाला फल है तो बेल वाले फल तो गंबले में भी लग जाते है गंबले में एक बीज लगाओ बेल बढ़ेगी और घिया मिल जाएगा मैंने बहुत लोगों की छट पर घिया लगवाया और एक बीज से 125 घिया आते है और उसके दो फाइदे हैं छट पर गंबले में घिया लगा दो तो उसकी बेल पूरी छट पर फैल जाती है तो सूरज का प्रकाश आपके घर को गरम भी नहीं करता और नीचे के तापमान में पांच दिगरी की कमी आ जाती है मने घर भी ठंडा रहेगा और घिया का घिया सुद्ध मिलता रहेगा टू इन बन हैंगे बहुत घरों में हमने करके देखा है बहुत अच्छे परना आप भी कर लो अपने घर में और अगर कहीं कच्ची जमीन है घर में थोड़ा बहुत आपके पास लॉन है बगीचा है तो उसमें ही लगा जोगी अब मैं एक तीसरे रोग के बारे में बात करूँगा जो बहुत लोगों को है सत्रे करोब भारतवासी इस रोग से परिशान है संदिवाद जॉइंट स्पेल गुटनों का दर्द, कमर का दर्द, कंदे का दर्द हटियों के जोडों का दर्द इसका एक हिस्सा है रुमेटिक अर्थराइटिस और एक हिस्सा है औस्टियो अर्थराइटिस इन दोनों की दवा अपने रसोई में है बहुत अच्छी दवा है वो दवा क्या है मैधी दाना, पीस के पाउडर बनाओ हल्दी उसमें मिलाओ परसूट का पाउडर भी उसमें मिला। पंजाबी में सोथ को शायद सुंद कहते हैं सुखा हुआ अद्रट मने सोथ मने सुंद इसका पाउडर मैथी दाने का पाउडर और हल्दी इन तीनों को बरावर मात्रा में मिला के भर के रख़लो शीशी में और इसको एक चम्म सुबह शाम गरम पानी के साथ ले ले तो आपके उन्टों का दर्द, कमर का दर्द, कज्ये का दर्द तीन चार महिने में ही आपको ठीक हो जाए और साथ में एक गंटे प्राणायाम कर लिया अनलों विलों का पाल बाती, तो और जद्वी ठीक हो जाए इसी के साथ एक बहुत खराब रोग है, गठिया हम जिसको कहते हैं, गाउट गाउट के लिए हमारे घर के बाहर एक दवा है, बहुत अच्छी दवा आपके घर के बाहर बहुत सारे पेड़ रहते हैं, भगीचों में बहुत सारे पेड़, बागों में बहुत सारे पेड़ रहते हैं तो एक पेड़ खोजो, जरूर मिल जाएगा यहाँ पर, उसको हम कहते हैं हार सिंगार कुछ लोग उसको कहते हैं परिजाद परिजाद नाम का एक पेड़ है हारसिंगार नाम का एक पेड़ ये मिल जाता है कहीं भी पंजाब में तो बहुत जगए है इस पेड़ की कहचान क्या है इस पर छोटे छोटे सफेद रंके फूल आते हैं फूल सफेद रंके होते हैं और उसकी डंडी-naranगी रंके होते हैं फूल रात में बहुत खिलते हैं और सुबह-सुबह जमीन पर पड़े हुए मिलते हैं ये पेड़ है कई भी मिल जाएगा आपको इस पेड़ के पत्तों को हाथ से छुकर आप देखोगे तो उसमें काटे जैसे लगते ये हार सिंगार का पेड़ है परिजात का पेड़ इसके जो फूल है वो तो बढ़वान के लिए है पत्ते आपके लिए है और ये हार सिंगार के पेड़ के पत्ते गठिया की सबसे अच्छी दवा क्या करना है छे-साथ पत्ते तोड़ने हार सिंगार के या परिजात के इसको पीस कर चटनी बनाना और इसको एक गिलास पानी में उबालना उबालना इतना है कि पानी आधा हो जाए और फिर उसको ठंडा करके पीना सबेरे खाली पेट दिन में बस एक बार अगर आप ने ये हार सिंगार के या परिजात के पत्तों का काणा पीना शुरू किया तो बीस-बीस साल पुराना गठिया सिर्फ दो महिने में ही ठीक हो जाए बीस साल पुराना गठिया बहुत बढ़िया परिणाम है इसके लाखों मरीजों को हम न देखा है ठीक होते हूँ और जल्बी ठीक होना है तो आप इसके सार प्रणायाम कर लो एक गंटा सुबह कपाल बाती अनुलूम गिलो बस और ये परिजात के पत्तों का काड़ा पीते जाओ बहुत आसानी से आपका गठिया जड़ से मिठ जाएगा बताता हूँ ये जो परिजात या हारसिनार के पत्ते का काड़ा है अगर कोई पिये तो घुटने बदलवाने की ज़रूरत नहीं होती आजकल कई बार क्या होता है डॉप्टर मी जॉइंस को रिपलेस करने की बात करते हैं वो कहते हैं जी आपके घुटने जिसका हैं अब आपकी उमर बहुत हो गई है ये नए लगवालो मैं आपसे विनम्रता पूर्वक कहूँगा कि घुटने नए लगवाने से पहले भारत के पूर प्रधानमंत्री मानिनी श्री अटल बिहारी वाजपई को देख लेगा उन्होंने घुटने जब नहीं लगवाए थे तब वो चल पाते थे अच्छे से और जब से नए घुटने लगे उनको कुर्सी पर बिठा कर लाना ले जाना पड़ता है क्योंकि नए घुटने हमेशा आपके शरीर में उपियोगी होंगे ये जरूरी नहीं है तो डॉक्टर अक्सर क्या देता है घुटने बदलवादो आप मत बदलवाना आप तो ये परिजात के पत्ते का काढ़ा पीलो हार सिंदार के पत्ते का काढ़ा पीलो आपके फुरानी घुटने ही नए हो जाएंगे उन्हीं से आपका जीवन दस बारे साल आगे बढ़ जाए जिनको हिप जोइन्स रिप्लेस करने के लिए डॉक्टर बोलता है उनको भी जरूरत नहीं है यह परिजात और हार सिंदार के पत्ते का काढ़ा हिप जोइन्स के रिप्लेस्मेंट की भी दवाद है आप इसको उप्योग करें और मेरा तो कहना है कि जो अपने योग सिक्षक हैं पतंजली समीती के मारत स्वाभिमान के यह सबी घरों में जा जाकर हार सिंदार के बीज बाट दें सब अपने घर में इसका पौधा लगा लें क्योंकि आजकर गठिया बहुत तेजी से बढ़ गया है यह पौधा बीज से लगता है और बीज इसका किसी भी नरसरी में मिल जाएगा आपसे बहुत बढ़िया पेड है यह घर में खुश्बू देता है फूल की मदद से और आपको पत्ते देता है ओशनी के रूप और दो चार बीमारियों की बात करता हूँ बवासीर एव बीमारी है जिस पर बहुत ऑपरेशन हो रहे हैं आजकर और ऑपरेशन के बाद फिर ऑपरेशन ऑपरेशन के बाद फिर ऑपरेशन थोड़े दिन ठीक रहता है फिर वापस होता है फिर ठीक होता है फिर वापस होता है और आदमी तकलीफ में आता है मत करवाईए बवासीर का उपरेशन बवासीर है, मूर प्याद है, बगंदर है, फिश्चुला है, पाइल्स है, हेमरोइट्स है, इनके उपरेशन मत करें क्या करें? अपने घर की दवा खाईए, घर में बहुत अच्छी दवा है, काला दाख, काला मुनक्का यह बहुत बढ़िया दवा है बवासीर, क्या करना है? रात में पाच्छे काले मुनक्के पानी में डाल दो, रात बर उसको पानी में रखो, सबेरे उठकर मुनक्के के बीज निकाल दो, और उसको चबा कर खाओ, और पीछे से वही पानी पियो, जिसमें आपने मुनक्का डा और ये चार-पांच महीने लगातार करो तो खूनी बवासीर और बादी बवासीर दोनों ठीक हो जाए तो बहुत अच्छी दवाए और अगर मुनक्का ना मिल पाए किसी कारण से तो अपने घर में किश्मिश है छोटी दाख जिसको आप कहते हो पंजाबी में शायद तो यह पीछे से पानी बवासीर और आपको जब अंगूर मिलता है ताजां तो काला वाला अंगूर चबा चबा कर खाओ हर दिल करीब 100 ग्राम अंगूर चबा कर खा दिया करो खाने के बार बवासीर जब से मिटा देगा और अगर अंगूर चमाने में किसी को कोई तकलीफ होती है कई लोग कहते हैं जी दात खटते हो जाते हैं तो आप ऐसा करो अंगूर का रस निकाल दो आधा कप अंगूर का रस खाना खानी के एक घंटे बाद कोई भी नियमित रूप से पिए तीन-चार महीने बवासीर जड़ से खतम हो जाएं खूनी हो या बादी हो आप बोलोगे काले ही अंगूर से ठीक होता है क्या काले अंगूर का रिजल्ट बहुत जल्दी आता है लेकिन ना मिले काला अंगूर तो जैसा भी अंगूर मिल रहा है उसको आप जो है ना इस्तेमाल कर लो अब बहुत लोग फिर मिलिव को शिकायत करते हैं वो कहते हैं जी अंगूर पर इतने केमिकल्स इस्प्रे किये जाते हैं एंडोसलिफान, मेलाथियान, क्लोरोपाईरीफॉस कि अंगूर सफेद सफेद तो ऐसे ही भी खाई देता है तो डर लगता है सबको औप जैलिक एसिड में डालकर अंगूर आपके पास आता है तो अब इस डर को मिटा दो क्या करना है ये अंगूर जो बजार से आप खरीदे हो और आपके मन में ये शंका है कि इस पर कुछ केमिकल्स इस्प्रे किये गए है उस अंगूर को थोड़ी देर के लिए गोमूत्र में डाल दो गाई का मूत्र ले लो सौ डेर सो ग्राम गोमूत्र ले लो या दो सो ग्राम ले लो उसमें एक लीटर पानी मिला दो अब इसमें अंगूर को डाल दो, दो-चार घंटे पड़ा रहने हो, फिर उस पर जितना भी विश्ट डाला गया है, वो सब गोमूत्र निकाल लेगा, और उस अंगूर को आप ले लो, इस्तेमाल करो, कोई तकलीश नहीं आने हो, बवासीर की और एक दवा है अपने धर मो, वो दवा है मूली, मूली का नीचे वाला जो हिस्सा है जिसको सफेद सफेद आप देखते हो, इस मैं से रस निकाल लो, और मूली का रस रोज पीना आधा कब, खाना खाने के आधा घंटे बार, लगातार तीन महिने पीलो, बवासीर, भगंदर, मुर्व्यान सब ठीक कर द ताहिरे मूली परस, और एक दवा है अपने घर में, बवासीर की, मुर्व्यान की, भगंदर की, वो है कपूर, जो कपूर आप पूजा में इस्तिमाल करते हैं, वो कपूर, इस कपूर का थोड़ा सा हिस्सा, मामूली सा हिस्सा, ऐसे समझ लो, कनक्ये दो दाने के बराबर क कपूर, खाना है आपको, अब खाना थोड़ा मुश्किल है इसको, तो अक्सर इसको खिलाने के लिए हम क्या करते हैं, केले में लगा दो, केले में कपूर लगाके केला खा जाए, और ये पंदरे दिन में एक ही दिन खाना, कनक्ये दो दाने के बराबर, तो दो महिने में त तिन चार बार आपने खाया, 82 जड़ से ठीक हो जाएगा, भवंदर जड़ से ठीक हो जाएगा, और 82 मूल्याद भगंदरखी तो ऐसी और 20 दवाएं हैं, इतनी ही काफी है आप इनका उतियोग करना, और एक बीमारी है, जिसके बारे में मैं आप से कहूँगा, माईग्रेंग, सिर का दर्द है, आदे सिर में दर्द होता है, पूरे सिर में दर्द होता है, सिर के पीछे वाले हिस्से में दर्द होता है, सामने वाले में दर्द होता है, लेफ्ट राइट में दर्द होता है, इसकी सबसे अच्छी दवा अपने घर में है, देशी गाय का घ देशी गायका भी हल्का गरंद करके दोनों नाथ में डालते सो जाओ और लगातार देड़ दो महिने अगर आपने किया तो माइग्रेन आपका 20-20 साल पुराना ठीक कर देगा ये गायका भी सिर्का दर्द 20-20 साल का गुआए के गी से ठीक हो जाता बस ध्यान ये रखना है कि ये गायका गी देशी गायका ही होना जर्सी के गी से कुछ फाइदा नहीं है ह-फ गाय जो है ना होलेस्टियन फ्रीजियन उसके दूद का गी अगर इस्तेमाल करेंगे कोई लाब नहीं देशी गायके गी का ही ये लाब करेगा माइग्रेन में सुर्दधी और अगर काली गायका गी मिले काली गायका दूद दूद का बनाया गही दूद का बनाया गही से निकाला मक्षन मक्षन से बनाया गही काली गायका गही होगा तो सबसे जल्दी आप ठीक होगे और मैं आपको दो-चार बाते और बताता हूँ यह गाय का घी आपका सिर्दर दूप मिटाएगा है और उसके साथ कई बीमारी ठीक करेगा जिन लोगों को रात में सोते समय नाक से खर्राटे आते हैं नाक जिनकी आवाज करती है उनको गाय का घी नाक में डाल दो खर्राटे आना तुरंट बंद हो जाए एक और बीमारी इससे ठीक होगी कि गाय का घी रात को डाल दिया तो जिनको नकसी फूपती है नाक से अकसर फून आ जाता है उनकी यह बीमारी हमेशा के लिए ठीक हो जाती है कई बार डॉक्टर आपको यह कहता है कि नाक की हटी बढ़ गई है इसका ओपरेशन कराओ बिल्कुल मत कराना आप खाली गाय का घी डालते रहना कोई ओपरेशन कराने की जरूरत नहीं कई लोग मैंने ऐसे देखे हैं जिनको नाक से सास लेने में तकलीफ होती है और वो मू से सास लेते हैं हमेशा उनको गाय का घी डाल दो फिर मू से सास लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी प्रिकुल ठीक होता है जिनको नजला है बहुत पुराना 10-7 हो गया, 15 साल हो गया उनकी नाक में गाय का घी डाला तो मजला भी चीक हो जाएगा जिनको सबेरे से शाब कभी भी चीके ही चीके आती है बार बार चीकते रहते हैं और चीकते चीकते परिशान हो जाते हैं उनकी नाक में गाय का घी डलमा तो चीके सब बंद हो जाएग बहुत अग्वूत है ये कारेकर, इसका जरूर उप्योग करिया और एक बीमारी है, आँखों की बीमारी है अमारे घरों में जैसे चश्मा चड़ गया है, दिखाई कम देता है, आँख में मोतिया बिल्द आ गया है, केटरेक्ट हो गया है, मायोपिया है, ग्रेटिनल इटेच्मेंट है, ये सब बीमारियों की बहुत अच्छी दवा अपने पास है, देशी गाई का मूत्र आँख में डालो, गाई का मूत्र लेलो, देशी गाई का बोतल में बरके रखो, एक-एक बूंद उसको आँख में डालो, सुबह डालो तो बहुत अच्छा है नहीं तो शाम को सोते सब देशी गाय का मूत्र जैसे ही आप डालेंगे आपकी आखों से चश्मा उतर जाएगा देशी गाय का मूत्र डालेंगे मोतिया बिंद अपने आप गल जाएगा बिना ओपरेशन देशी गाय का मूत्र डालेंगे रेटीना आपका युद्दम दुरुस्ट हो जाएगा रेटीना पे कोई भी तक्लीफ हो गो मूत्र से ठीक हो जाएगा जिनको आखों में ज़्यादा पानी आता है बार बार उनका पानी आना बन दोगा जिनको आखों में खारिश होती रहती है वो खारिश ठीक होगी जिनकी आखें लाल रहती है अकसर वो आखों का लाल लालमी ठीक कर देगा आखों की 20 से ज़्यादा बीमारियां गाय के मूत्र से ठीक हो जाएगा मैंने गो मूत्र पर लगवग 20 साल के सर्च किया इतना अध्वुत है ये कि इसका वर्णन करो घंटों घंटों लगते हैं गाय के मूत्र का उप्यों का आप करिया आँखों के लिए बहुती बढ़िया दा बस इसका ध्यान ये रखना है कि गाय का मूत्र लेना वो गाय देशी होनी चाहिए और गाय गर्ववती ना हो गाए जब गर्वबती होती है उस समय का मूत्र मत लेना नहीं तो आपों में जलन हो जाए गाए की बच्छिया का लेना जो मा नहीं बनी उसका सबसे अच्छा है और यही गाए का मूत्र अगर कान में डालो गया तो कान के कई रोग ठीक करेगा जैसे कान में से अक्सर मबाद आता है पस मिकलता है गो मूत्र डाल दो ठीक हो जाएगा कान से कम सुनाई दे रहा है गो मूत्र डालो अच्छा सुनाई देगा कान में फोड़े फुंसी हो जाए गो मूत्र डालो ठीक हो जाएगे कान में से कई बार घम ऐसी आवाज आती रहती है वो मुत्र डालो आवाज क्लियर हो जाएगी कान की बिमारियों में भी ये कामा आता है कान की बिमारियों के लिए और एक दवा अपने रसोई में है रसोई में नहीं घर में है एलो विरा एलोविरा का प्लांट अपने घर में लगा के रखो थोड़ा सा उसका पत्ता काटो उसका छील का रस निकाल लो वो एलोविरा का रस कान में डालो तो कान की लगबग हर बीमारी में ये भी काव आता है एलोविरा का रस बहुत दवाएं है अपने पास का गले की बीमारियों की बात करें जैसे गले में टॉंसलाइटिस की बीमारी बहुत बच्चों में होती है और अक्सर हम डॉक्टर के पास जाके उसका उपरेशन करा लेते हैं मेरा कहना है आपको बिल्गुल ज़रूरत नहीं है टॉंसलाइटिस के उपरेशन की अपने धर में इसकी दवा है दवा क्या है हल्दी आदा चम्मच हल्दी ले लो और जिनको भी टॉंसलाइटिस की तकलीफ है बच्चे हो या बड़े उनका मूँ खोल कर वो हल्दी अंदर डालो गले में नीचे तक हल्दी जाए जीप पर मट डालना जीप से थोड़ा आगे गले में डालना है हल्दी को और डालके एक घंटे चुपचा बिठा दो कुछ खाना पीना नहीं है तो हल्दी धीरे धीरे लार के साथ लीचे उतर जाएगी और टॉंसलाइटिस की तकलीफ हमेशा ते लिए ठीक हो जाएगी एक डोस देना उसके बाद दूसरी डोस देने की शायद जरूरत ना पड़े और अगर जरूरत पड़ेगी तो एक हफ़ते के बाद ही देना साथ दिन के पहले मत देना एक हफ्ते बाद दूसरा डोस दे देंगे फिर नहीं आएगा तॉंसलाइट जिसका कभी भी कोई तक है ऐसे ही गले में एक पीमारी है स्वर भंग हुआ स्वर भंग हुआ अब आज बैठ गई आपकी तो काली मिर्च चूचना शुरू कर दो पुड़ा सा मुलेठी ले लो और जल्दी ठीक होगा काली मिर्च मुलेठी और थोड़ा मिश्री ले लो तो बहुत जल्दी ठीक होगा गले का बैठ था माने सुर भंग हुआ अब दो-चार और जल्डी-जल्डी कुछ बीमारियों का बताता हूँ एसिडिटी, हाइपर एसिडिटी, अलसर, पैक्टिक अलसर यह अफसर घरों में है इसकी बहुत अच्छी दवा है अजवाइन अजवाइन को तबे में भूनिये और काला नमक मिला के चबा के खाईए खाना खाने के बाद आदा चम्मच बुना हुआ अजवाइन थोड़ा सा काला नमक खाने के बाद चबा के खाओ, एसिडिटी बिल्कुल ठीक, हाइपर एसिडिटी भी ठीटी अगर डाइरिया हो जाए, डीसेंट्री हो जाए, तो जीरा अपने घर में है, जीरे को पानी में बॉइल कर लो और उस पानी को पी लो आदा चम्मच जीरा, आदा कप पानी, बॉइल करके पी जाओ, डाइरिया डीसेंट्री दोनों ठीक करता है अपने घर में बेल है, बेल का पाउडर रखो हमेशा, नहीं तो पतंजली चिकित साले में मिलता है, बेल पाउडर एक चम्म सुबह एक चम्म शाम लेलो, हलके बुन्बुने पानी से, सब तरह का डाइरिया भी सेंट्री ठीप करता है, और ओफेंसिव डाइरिया है, मने बार बार हर पांच मिनट पर आपको टॉइलेट में जाना पड़गा है, तो आप आधर कच्छा दूद लेलो, उसमें नीबु निचोड़कर तुरंत पी जाओ, तो खराब से खराब डाइरिया आपका एक दिन में छीप हो जाए, अब एक दवा और बताना चाहता हूं, जैसे गाय का मूत रहना, ये बहुत बढ़िया दवा है, अस्थमा के लिए, दमा, अस्थमा, ब्रॉंकियल अस्थमा और क्यूबर कुलोसिस, ये चार बीमारिया किसी को भी हो, तो आधर कब गो मूतर पिलाओ देशी गाय का, देड़ से दो महीने में ही ठीक कर देता है, दमा, अ अधर में दाल चीनी, दाल चीनी पाउडर ले लो आदा चमच और आदा चमच बिलाओ उसमें शहर और उसको खाओ, कैसे खाना, चाट के खाओ, पीछे से गरम पानी पीलो, तो ये भी दमा, अस्थमा, ब्रॉंकियल अस्थमा को ठीक कर देता है, और एक दो भीमारियों की बात कर लेता हूँ आपको, जैसे कई बार हम ये शिकायत करते हैं कि हमारी एडी में दर्द हो रहा है, माताओं को अक्सर एडीों में दर्द है, और डॉक्टर कहता है, जी हड़ी बढ़ गई है आपके, उस इस्तिती में क्या करें, बहुत अच्छी दवा अपने घर में है चूना खाओ, चूना ये पानों जो हम चूना खाते हैं कनक्यदाने के बराबर चूना, दही में मिलाकर रोज सुभरे खाना, दही ना मिले तो लसी में मिलाकर खाना आदा कब दही और कनक्य दाने के बराबर चूना एड़ी का दर्द मिट जाएगा बहुत जल्दी हड्डियों का दर्द भी मिटा देता है बहुत अच्छे से काम में आता है और किसी की हड्डी अगर तूट गई है और प्लास्टर चढ़ा है तो उसका जल्दी से हड्डी जोड़ना है तो कनक्य दाने के बराबर चूना दही में खिलाते रहो हड्डी बहुत जल्दी जोड़ेगा और अच्छे से जोड़ेगा, मद्बूती से जोड़ेगा जिनके दातों में दर्द रहता है अकसर और धंडा गरम पानी दातों में लगता है वो भी ये कनक्य दाने के बराबर चूना खाएं दही में टाल कर, दात बहुत अच्छे हो जाएं हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, आपको ऐसा लगता है कि उनकी लंबाई नहीं बढ़ गई है सभी छोटे बच्चों को चूना खिलाओ, कनक्य दाने के बराबर दही में टाल के, लंबाई बढ़ेगी हो जोड़े हमारे घर में जो माताएं हैं, जिनकी उमर पैतालीस वर्ष हो गई है, और उनका मैंसीज पेरियट बंद हो चुका है उन सभी माताओं को कहो के वो चूना खाएं रोज, कनक्य दाने के बराबर तो मैंसीज पेरियट बंद होने के समय, मेलोपोंस पेरियट की जितनी समस्याएं हैं, वो खतम हो जाएंगी इस चूने से हमारे घर की छोटी छोटी बेहने और बेटियां, जिनकी उमत तेरे चौदे साल की हो गई, लेकिन उनका समय से मैंसी शुरू नहीं हो पा रहा है, उन सभी बेटियों को चूना खिला दो, कनक्य दाने के बराबर इसी तरह से हमारे घर की छोटी बेटियां या बेहने, जिनके शरीक का ठीक से विकास नहीं हो रहा है, उनको आप चूना खिला दो, शरीक का विकास बहुत अच्छा हो हमारे घर में कई बार हमने ऐसा देखा है, कुछ बच्चे होते हैं, जो मानसिक रूप से कमजोर हैं, जिनको हम mentally retarded children कहते हैं, इन सभी बच्चों को आप कनक्य दाने के बराबर चूना खिलाओ दहीं में, दो, तीन साल में ही वो ठीक हो जाए है अगर हमें ऐसा लगता है, कि हमारे बाल जड़ गए हैं बहुत ज़ादा, तो चूना खाओ, आंगला खाओ, बाल जड़ना बंद हो जाएगी ये चूने को मैंने देखा आप बहुत काम में आता है, और एक बीमारी की बात करता हूँ, जॉन्डिस होआ, पीलिया होआ, तो जिनको भी जॉन्डिस है, पीलिया है, उनको गन्ने के रस में कनक्य दाने के बराबर चूना मिला तो पिलाओ, तो 15-17 दिन में बिल्कुल पील अगर कोई भाई ऐसा आपको मिले जिसको नपन सकता की शिकायत है उसके वीर में शुक्राणों नहीं बनते या बहुत कम बनते हैं और इस कारण से वो बाप नहीं बन पा रहा है उसको कहो कि वो चूना खाए गन्ये के रस में बहुत बढ़िया परिनाम है इसके भड़पूर सुक्राणों बनते हैं वीरे माताओं को भी ये चूना खिला सकते हैं जिनके शरीर में अंडाणों नहीं बनते वो माताओं भी गन्ये के रस में चूना खाए शरीर में अगर किसी को ऐसा लगता है शिथिलता आ गई है कमजोरी बहुत है दिला धाला शरीर हो गया है आप च चूने पर रिसर्च किया तब बहुत दिन बाद मुझे पता चला कि हमारे बड़े बुदर्ग लोग बहुत इंटेलीजेंट थे जो हर घर में पांदान रहता था और पान के साथ चूना लगा के खाते रहते हैं और घरों में कुल महमान आता था उसको भी खिलाते थे और हमारे सभी बड़े बुदर्ग जो रोग चूना खाते रहे उनको ना कभी संधिवात हुआ ना गटिया हुआ ना हर्केटेक आया ना काडिये करेस्ट हुआ ना ब्रेन हैमरेज हुआ सब पुचुस्त और दुरुस्त बने रहे और लंबे समय तक उन्होंने जीवन जीया वो चूने का परिणा हुआ इसलिए मैं सब को कहता हूँ चूना खाओ चूना लगाओ मत कभी किसे यह चूना लगाने के लिए नहीं है खाने के लिए बच्चे भी खाएं बड़े भी खाएं और बुजर्गों को तो जरूर खाना चाहिए बस एक ही व्यक्ति बहन या भाई चूना नहीं खा सकते जिनको पत्थुरी की बीमारी है किद्नी स्टोर या गॉल ब्रेडर स्टोर वो चूना ना खाएं बाकी सब खाएं मेरा तो एक सुझाओ है आपके घर में पानी का जो घड़ा है जिसमें आप पीने का पानी भरते हैं उसमें रोच चूना डाल दिया करो तो जो भी पानी पिएगा सब को चूना मिल जाएगा चूना माले कैलशियम कैलशियम हमारे शरीम का सबसे बड़ा आधार है अगर कैलशियम कम हो जाए शरीम में तो सब कुछ कम हो जाता है आईरन कम होगा फॉस्फोरस कम होगा और अगर कैलशियम भरपूर है तो शरीम मे सब चीज़ें अच्छी रहते हैं इसलिए केल्शियम कम मत होने दीजे और चुना सबसे सस्ती चीज़ है जो आसानी से उतलब्द है हमें पानवाले की दुकान में मिलता है वही आपको खाना है माताओं के लिए एक विशेश बात कहूँगा जो माताओं गर्भवती हैं उनको आप नियमित रूप से चुना खिलाइए कनक्चे दाने के बराबर दही में तो माताओं की डिलिवरी नॉर्मल डिलिवरी होगी और बच्चा एकदम स्वस्थ और तंदुरुस्थ प्यदा हो बहुत होशया रूते हैं और जन्म के समय उनका बजन बहुत अच्छा होता ना α कि ये चूने का बहुत अच्छा हंवाइरे जीवन में रूरी है प्रैजि मैंने कई बीमारियां आपको बता हैं आप इनका अपने जीवन में उपयोग करो, घर की दवाएं हैं, आयोवेट की सबसे सस्ती, बहुत प्रभादी, जिनके साइड इफेक्ट बहुत कम है, आप इन सब दवाओं का उपयोग करो, एक दो बाते और कहके मैं दूसरे विशह पे बात करूँगा, कि अक्सर अब हमारे देश में कैंसर बहुत तेजी से बढ़ रहा है, और भटिंडा जिला तो सारे देश में बदनाम है इसके लिए, अगर आपके घर में कभी कैंसर की बीमारी आये, तो आप उससे घबराइए मत, अगर देशी गाय का मूत्र उपलब्द है आपके पास, तो आप इस कैंसर के मरीज को दीजिए, कैसे देना है आयूरुवेद की लाइट कुऊ, आयूरुवेद की एक दवा है, जिसको सर्ब गंधा केती है, सर्ब गंधा, सर्ब गंधा को गोमूत्र में मिलाकर उबाल दीजिए, और ये गोमूत्र देजिए, कैंसर मरीज को बहुत आराम कराता है हमने तो कई कैंसर ठीक होते के देखे हैं सर्पगंधा और गोंगुटिव को मिलाकर देना सरपगंधा बजार में उपज़क्ञ है अपके पास है सर्पगंधा दो-三ग क्राम और मिला छाहिए और मौंगुन्धा लगूलोगी नंवालक्र उभावि आर्नली का कैंसर, टेट का कैंसर, आतों का कैंसर, रेक्टम कैंसर, कोलेक्टरल कैंसर, बहुत अच्छे परिनाम, माताओं के वर्भाशे का कैंसर, माताओं की छाती का कैंसर, बहुत बढ़िया रिजल्ट है उसके। एक आख़ी तबा मुझे और बतानी है आपको आपके घरमे कभी किसी मरेज को गैंग्रीन अगर हो गया तो गैंग्रीन का हिलोपैथी में कोई इलाज विना वो अक्सर क्या करते हैं काट दोते हैं उस हिस्चे को जिसमें गैंग्रीन हो जाता और गैंगरीन जैसी ही एक खतरनाग बिमारी है औस्टियो माइलाइटिस उसमें भी अंग को काट देते हैं डॉक्टर मेरा निवेदन है कि घर में किसी को गैंगरीन हो जाए औस्टियो माइलाइटिस हो जाए और डॉक्टर ये कहे कि ये काट देना तो काटिये मत, ठीक होगा वो आप बुलेंगे उसकी दवा क्या है उसकी बहुत अच्छी दवा है गैंदे का फूल गैंदे का फूल सब जगे उपलत है पीले रंका, नारंगी रंका इस गैंदे के फूल की पत्तियों को निकाल लीजे और इसको गाए के मूत्र में पीस कर चटनी बना लीजे देशी गाए का मूत्र और गैंदे के फूल को चटनी बनाना और ये जो चटनी तयार हुई गो मूत्र और गैंदे के फूल की इसको लगाना है वहाँ जहां गैंगरीन हुआ है इसको लगाना है वहाँ जहां Osteomyelitis हुआ है और लगातार आठ दस महीने आप इसको लगाते जाए गेंदरीन ठीक हो जाता Osteomyelitis का बड़े से बड़ा धाओ बर जाता है मैंने देखा है कि कभी किसी को गोली लग जाए तो गोली जहां लगती है वहां तो बहुत छोटा सा छेद होता है जहां से निकलती है वहां बहुत बड़ा छेद होता है उसको अगर भरना है तो गेंदे के फूल से अच्छी कोई दवा नहीं है प्रकरती यहने के फूरी की पत्तियों को पीसिए वो मूत्र में चट्टी बनाईए और घाव पर लगादीए बड़े से बड़े घाव को भर देता है जहां सैल्स आपके पूरी तरह से मर गए हूं नए सैल्स को जनरेट करा देता है यह गाई का मूत्र और गेंगे का फूर गाई के मूत्र में बहुत ताकत है इसलिए मेरा निवेदन है कि आप इस गाई के उपर थोड़ी दया करिए इस गाई को कटने से बचाईए हमारे भारत में हर साल करीब 6 करोड गाई कट रही है 36,000 इसके कतन खाने चल रहे है किसानों से अक्सर मैं बात करता हूँ कि आप अपनी गाई कसाई को क्यों बेच देते हो किसान कहते हैं यह दूद नहीं देती इसलिए बेच देते हैं फिर उन किसानों को समझाईए कि जो गाई दूद नहीं देती वो मूत्र तो देती है और उसके मूत्र से कम से कम 48 बीमारिया ठीक होती है मैंने बताया आखों की बीमारिया ठीक होती है कानों की बीमारिया ठीक होती है छाती की बीमारिया ठीक होती है गैंगरी ठीक हो जाता है कैंसर ठीक होता है तो जिस गाई के मूत्र से इतनी पीमारिया गंबीर गंबीर ठीक हो रही है वो गाई तो बहुत कीमती है और किसानों को समझाईए कि गाई को दूद के लिए ना पाले हैं मूत्र के लिए पाले हैं दूद मिले तो बोनस है असली तो मूत्र है उसका और इस समय हम पतंजली योगपीट की तरफ से हर दिन हजारों लीटर गो मूत्र खरीते हैं आठ रुपए किलो माने गाय का मूत्र बिखता है उसकी कीमत है और एक गाय दिन में चार लीटर मूत्र आराम से देती है 32 रुपए का तो मूत्र उसका बिख जाता है और खाना खाती है तो एक दिन में खर्चा मुश्किल से 25 रुपए आता तो अगर यहां कोई किसान भाई बैठे हो या किसानों के समर्थत मित्र बैठे हो उनसे मेरा निवेदन है कि देशी गाय बचाईए ये कसाई के हाथ में ना जाने पाए अब इसको बचाने का यही एक तरीका है कि गाउं गाउं जाकर अगर किसानों को गोवूत्र का महत्त समझाया जाए तो किसान शाहिद समझ जाएंगे और ये गाय बचना शुरू होगी वैसे तो डेश में कानून होना चाहिए जो गाय का कतल ना होने दे लेकिन ये कानून जब बनेगा तब बनेगा हम अभी किसानों के बीच में ये प्रचार जरूर कर सकते अब मैं एक आखरी बात आप से कहूंगा कि आपको ये इतनी सारी बाते मैंने कहीं सिर्फ एक उद्देश से कि आप अपनी बीमारियों का इलाज खुद कर सकें रसोई की मदद से डॉक्टर के पास ना जाना पड़े एक दूसरी बात और कहना चाहूंगा कि आप बीमार ही ना पड़ें हमेशा स्वस्थ ने हमेशा निरोगी रहे इसके लिए आप आयरुवेद के कुछ नियमों का पालब करें आयरुवेद का एक नियम है कि बात के रोगों की बीमारी आपको ना आये उसके लिए शुद्ध तेल खाए आजकल हम जो तेल खाते हैं इसमें मिलावट बहुत है बाजार से हम जो तेल खरीदते हैं उसमें पाम तेल मिला रहता है और वो पाम तेल हमारी बीमारियों को बढ़ाता है इसलिए मेरा आप सभी को निवेदन है कि आप शुद्ध तेल खाएए तो आप बोलेगे कहां मिलेगा कोलू से जो तेल निकलता है वो शुद्ध तेल है वो लोगाला तेल निकल खाएए अगर भटिंडा में कोई कच्ची घहनी चलती है या कोलू चलता है तो वहाँ अपनी सरसों लेके जाइए उसमें से तेल मिकलवा किलाई ¿गो तेल खाईए? तो वाद के असी रोग आपको जीवन में कभी भी नहीं आईए पित्गे रोगों से बचना है अगर तो देशी गाई का गी खाईए देशी गाई का दूड लीजिये उसका दही बनाईए दही बनाकर उसमें से मक्खन निका दिए, उस मक्खन का गी बनाईए, वो खाईए तो देशी गाय का आप गी खाने लगें, पित्त की बीमारियों से बच जाएए और चीनी खाना छोड़ दीजे, तो कफ की कोई बीमारी नहीं आएगी चीनी की जगे गुड़ खाईए, एक गुड़ की शक्कर भी आती है, वो खाईए, गुड़िया शक्कर कहते है, या तो गुड़ खाईए, नहीं तो मिश्री खाईए, नहीं तो शहद खाईए, ये चीनी बन करते ही, चीनी बन करते ही कफ आपका ठीक होगा, गाय का घी खाते जिनका वात्त ठीक रहता है, उनको कभी कोई रोग नहीं आता, और हर व्यक्ती स्वयस्थ हो सकता है आज के समय में, और ये दो छोटी छोटी बाते हैं जिनके लिए स्वामी जी ना मुझे कहा कि जरूर मैं बताओं आपको जैसे और राजीम गांडी कहा करते थे कि इस 21 लाग करोड के खर्चे में हर साल 18 लाख करोड रुपए लूट लिया जाता है नेताओं के द्वारा और अधिकारियों के द्वारा कैसे लूटते हैं हमारे नेता और अधिकारी इसके दो उधारन दूड़ा एक नेता है हमारे देश में उसका नाम है मदू कोड़ा वो जारखंड में दो साल के लिए मुख्यमंत्री बन गया और दो साल में ही उसने 5600 करोड रुपए लूट लूट लिए अब मदू कोड़ा जैसा नेता जारखंड जैसे सबसे गरीब राज्य में से दो साल में 5600 करोड अगर नूट सकता है तो भारत के सबसे अमीर राज्यों में जो नेता ददस साल मुख्यमंत्री रह चुके हैं उन्होंने कम से कम 50,000 करोड के लूटी लिए हमने भारत के कुछ नेताओं की जनम कुंडली बनाना शुरू किया जनम कुंडली ये राहु के तुवाली नहीं लूटा कितना है उन्होंने वो जनम कुंडली जब ये राजनीत में आये तो कितना था अब लूपने के बाद इनके पास कितना हो गया मैं आपको बिना नाम लिए बताना चाहता हूँ आप सब समझ जाएंगे होशे आ रहे हैं कि मैं किसके बारे में कह रहा हूँ एक नेता है महराश्टों में दो बार मुख्यमंत्री रह चुका है केंडर में तीन बार मंत्री रह चुका है आज भी केंडर में मंत्री है 25 साल पहले इस नेता के पास साइकिल नहीं थी घर में और आज उसकी संपत्ती 72,000 करोर की है एक नेता है वो भी महराश्टों में दो बार मुख्यमंत्री रह चुका है और केंगर में इस समय मंत्री है, 25 साल पहले वो सबजी बेचता था दादर रेंगवे स्केशन बंबई पे, आज उसकी संपत्ती 55,000 करोर थे, एक नेता है वो भी महराश्ट का है, 25 साल पहले वो सिनिमा का टिकट ब्लेक करता था महराश्ट में, और वो दो बार मुख्य मंत्र है, उसकी संपत्ती समय 45,000 करोर थे, और ऐसे भारत में 80,000 नेता हैं, रूट रहे हैं पूरे देश, और इन नेताओं के नीचे अधिकारी हैं, वो भी रूट रहे हैं, एक अधिकारी है उत्तर प्रदेश में, उसका नाम है अखंड प्रतापसी, वो सीनियर आईएस अधिक किया, उसके घर में छापा पड़ा, तो चार सो असी करोर रुपए कैश में, हमने टीवी पे देखा, एक एक हजार के नोटों की गड़ियां ट्रक्ट में भर भर के ले गए, उसके घर में से, इंकम टेक्स के अधिकारी, अखंड प्रतापसीं को पूछा गया, कि आपकी आ 40 साल उत्तर प्रदेश में नौकरी किया, मेरे हर मुख्यमंतरी बॉस को मैंने लूट कर पैसा दिया, क्योंकि हर मुख्यमंतरी मुझे टार्गेट देता था लूट में का, तो मैं कभी 10 करोर लूटता था महीने में, कभी 15 करोर लूटता था, उसमें से आदा मुख्यमंतरी को देता था, आदम में खाता था और इस तरह जिम्नेरा 480 करोर रुपे जमा हो गया और अखंड प्रताप सिंग ने कहा, कि इस देश में ऐसा एक भी पुख्यमंत्री मिलना मुश्किल है, जो लूटने के लिए अपने अधिकारियों को टारगेट ना देता हो वो कहता है, हम अधिकारियों की जो पोस्टिंग और ट्रांसफर होती है उसमें सबसे ज़्यादा लूटाई होती है अच्छे शहर में पोस्टिंग लेनी है 10 करोर देना पड़ता है और अगर हम 10 करोर देकर पोस्टिंग लेंगे तो लूटेंगे, हम क्या करींगे तो हमको तो बेईमान बनाने के लिए ये सिस्टम है और ऐसे अधिकारी और ऐसे नेता मिलके लूटते हैं लाखों करोरों रुपए इन्हों ने जमा कर लिए और ये पैसा ले जाकर विलेशी बैंकों में रख दिया है सुर्जरलेंड की बैंकों में भारत के भष्ट नेता और अधिकारीयों का इस समय बहत्तर लाख करोर रुपए हमारे देश में एक व्यक्ति अभी थोड़े दिन पहले पकड़ा गया उसका नाम है हसन अली वो पूना में रहता उसकी समपत्ति एक लाख करोर रुपए की है और हसन अली कोई बिजनिस नहीं करता कोई इंडस्ट्री नहीं चला हसन अली को पूछा गया आपकी इतनी समपत्ति कैसे तब उसने कहा कि मैं भारत मैं भारत के भष्ट नेताओं के स्विस बैंक में खाते खुलवाता हूँ और उसके लिए मुझे कमीशन मिलता है वो कमीशन में ये एक लाख करोर रुपए आ गया अब कमीशन में एक व्यक्ति को एक लाख करोर मिल गया तो मूल धन कितना होगा लूट का आप इसका अंदाजा लगा सकते और हसन अली का कहना है मेरे जैसे हजारों एजेंट हैं इस बारत में जो विलेशी बैंकों है भरस्टनेताओं के खाते खुल बाते हैं हसन अली को पूछा गया तुम्हारा काम करने का तरीका क्या है तो उसने कहा कि भारत के जो भेस्ट मेता पैसा लूपते हैं हजार करोर, पाँच अदार करोर, दस अदार करोर ये मेरे पास लेके आते हैं रुपए में फिर मैं इस पैसे को कनवर्ड कराता हूँ डॉलर में और वो डॉलर विदेशों में डिपॉजिट कराता हूँ तो रुपए में रख लेता हूँ और उसके बदले में डॉलर उनके महाँ जमा हो जाते हैं ऐसे यहां से हवाला के थुरू सारे एकाउंट खुल जाते हैं दुनिया में एक बहुत बढ़ी संस्था है जिसका नाम है Tax Justice Network उनका कहना है कि भारत के ब्रस्ट नेताओं का विदेशी बैंकों के करीब सक्तर देशों के बैंकों में 258 लाख करोर रुपए जमा हो चुका है पिछले त्रे 60 साले और सुर्जलेंड की बैंकों में करीब 72 लाख करोर रुपए माने कुल मिलाकर 328 लाक परोर रुपए नेताओं ने लूट कर विदेशों में जमा कर लिया है हमने भारत स्वाविमान की तरफ से एक संकल्प लिया है कि ये विदेशी बैंकों में जितना पैसा जमा है इस पूरे पैसे को वापस लाना है और इसको राष्ट की संपत्ती बनाना है और इसी पैसे से देश का विकास कराना है आपके मन में सवाल आएगा क्या ये पैसा वापस आएगा हाँ ये पैसा आएगा कैसे आएगा इसको वापस लाने के रास्ते हैं पहला रास्ता है कि भारत के सुप्रीम कोट की मदद से इस विदेशी बैंकों के जमाधन को राष्ट्र की संपत्ती गोशित कराया जाए ये पहला रास्ता है दूसरा रास्ता है, भारत की संसद में विदेशी बैंकों में जमाधन को राश्ट्र की संपत्ती कोशित करा जाए, ये दूसरा रास्ता है, तीसरा रास्ता है, सयुक्त राश्ट्र संग के साथ कोई संधी करके इस पूरे पैसे को वापस लाया जाए, ये तीसरा रास्ता है, और चौथा रास्ता है अपने देश के टैक्स सिस्टम को बदल कर और बड़े नोटों की छपाई को बंद कराकर इस पूरे पैसे को वापस लाया जाएं ये चौथा रास्ता है और हम भारत स्वादिमान की तरफ से ये संकल्व ले चुके हैं कि इन चारो रास्तों का इस्तेमाल करेंगे और इन 328 लाक करोड़ रुपए को वापस लाएंगे ही ये हमारा पैसा है ये आपका पैसा है ये लोगों के टैक्स का पैसा अभी इस पैसे को वापस लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में छे महीने पहले एक मुकदमा दाखिन हुआ है जिसको भारत के मशूर वकील राम जेट्वलानी लड़ रहे हैं और उनके साथ दस और वकील है इस मुकदमे में भारत सरकार को नोटिस इशू हो चुका है क्या है सुप्रीम कोर्ट में वो ये कि जितना पैसा विदेशी बैंकों में हैं वो सारे पैसे का हिसाथ सुप्रीम कोर्ट को बताया जाए तो सरकार में सुप्रीम कोर्ट के दबाव में आकर विदेशी बैंकों के साथ अपना समझोते करने का काम शुरू किया है और अब तक 38 देशों के साथ सरकार में कुछ समझोते किये हैं जिसके आधार पर ये पैसे का पता चल रहा है कुछ और देशों के साथ समझोते होने वाले हैं और सरकार सुप्रीम कोट को ये बताने वाली है और तब हम सुप्रीम कोट में ये अपील करना चाहते हैं कि ये सारे पैसे को सुप्रीम कोट राश्ट की संपत्ति गोशित कर दे क्योंकि सुप्रीम कोट में ऐसा पहले एक बार किया था नरसिमर राओ इस देश में जब प्रदान मंत्री थे तो यूरिया घोटाला हुआ था उसमें 133 करोर डॉलर का पेमेंट हुआ लेकिन यूरिया नहीं आया वो पैसा नरसे मराओ के बेटे के खाते में जमा हो गया सुप्रीम कोर्ण ने आदेश दिया और आदेश पर वो पूरा पैसा वापस लाया गया और यूरिया घोटाले का एक एक पाई इस देश में वापस आया तो हमारा कहना है कि यूरिया घोटाले का पैसा आ सकता है तो चारा घोटाले का भी आ सकता है बोफोर्स का भी आ सकता है एंट्रॉन का आ सकता है घोटाले घोटाले सब एक सभी का पैसा आ सकता है कि भारत की संसद से प्रस्ताव पारित कराया जाए हमने ये तैय कि आए कि अगर सुप्रीम कोट इस मामले में कोई फैसला नहीं देगा तो हम भारत की संसद में ये प्रस्ताव लाएंगे और किसी संसद को तयार करके 328 लाग करोड रुपए को राश्प्री ये संपत्ति गो है सोगी तब हम देखेंगे कौन-कौन संसद इसका विरूद कर रहा है जो संसद इस प्रस्ताव का विरूद करेगा पक्की बात है वेइंपान नंबर एक वही है पैसे उसी के हैं और खाते भी उसी के हैं सारा देश देखेगा वे Ummam話 संसद कौन कौन हैं एकर संसद ने बे तो हमारा संकल्प है कि हम 2014 में जब लोग सभा का चुनाव आएगा तो सारे देश में से ऐसे 400 इमानदार सांसदों को चुनकर लाएंगे जो इस प्रस्ताओं को पास कराएं और 328 लाग करोड रुपई विदेशों से भारत में वापस आएगा आपके मन में सवाल आएगा क्या भारत स्वाभिमान 400 सांसदों को जिता कर ला सकता है हाँ ला सकता है कैसे मैं आपको पुरानी ये घटना सुनाता हूँ 1977 में इस देश में रश्ताओं के खिलाफ एक आंदोलन हुआ था परमसम्माननी ये जैप्रकाश नाराइन उस आंदोलन के लेता थे था उनके पास कोई गाजनेतिक पारिती नहीं थी और उनके पास कोई बहुत बड़ा संगठन भी नहीं था और उनके पास कोई बहुत ऐसे भी नहीं थे फिर भी माननी जा प्रकाश जी ने सारे देश में रश्टाचार के खिलाफ आंदुलन किया और भारत के लोगों को अपील किया उन्होंने कि मुझे संसद में लड़ाई लगों ने इन पर 377 संसदों को जिता कर देजा था और आपको ये आश्यर ही लगेगी बात कि वो सारे संसद मिर्दलिय जीत कर गए थे पारटी बाद में बनी थी संसद पहले जीत कर गए थे 373 संसद जब जीत कर चले गए तब जंता पारटी बनी थे और इसका चुनाव चिन उसके बाद मिला था स्वामी रामदेव जी को भी 400 संसद मिल सकते हैं कोई बड़ी बात इसमें है पूरे देश का बजट उससे बना सकते हैं देश का बजट इस समय 11 लाग करूर का है और विदेशी पैसे को वापस लाके बैंक का ब्याज यही 32 लाग करूर मिल जाएगा माले हम चाहें तो तीन को ना बजट कर सकते हैं देश का और हमने इसके लिए योजना बनाई है कि देर सान का जो पैसा आएगा व्याज का वो करी 50 लाग करोड उसको भारत के गाउं में विकास के लिए उपयोग करेंगे और भारत के गाउं में विकास का क्या काम करना है हर गाउं में 100 उपयोग लगाने है हर गाउं में सटक बनानी है हर गा county को पीने का पानी पितल हर काहओं में स्कूल और कॉले मैं हर तरह की सुथदा गाउं में जुटाणी और इस पूरे काम में पचास लाग करोर खर्च होगा और पचास लाग करोर कोई बड़ी रकम नहीं है जब अपने पास 328 लाग करोर है तो पचास लाग करोर क्या रकम कर्च कर सकते हैं और ये तो कर्ज के ब्याज में माफ करना ये पैसे को बैंक में लग देने से ही ब्याज के रूप में आ जाएगा 50 लाग परोड तो देर साल में नूल धन तो खर्च करने की जरूरत ही नहीं पड़े और बाद में हम चाहे तो 3 साल देश के शहरों का विकास कर सकते हैं हर साल हमें 32 लाग करोड देगा पांच साल में शहर भी विक्सित हो जाएंगे गाउं भी विक्सित हो जाएंगे तो छटे साल से धन का क्या उपयोग करें वो तो 32 लाग करोड हर साल आने ही वाला है तो उसकी योजना हमने बनाई है कि भारत के कुछ परोसी देशों की मदद करेंगे और उनकी बीमारी उनकी गरीबी उनकी बुराईयां दूर करेंगे भारत के परोस में कई देश हैं यो बहुत गरीब हैं जैसे बंगला देश है, जैसे नेपाल है, जैसे वर्मा है, जैसे भूटान है ऐसे सब्तर देश हैं, इनकी हम मदद करना चाहते हैं दो देशों की मदद नहीं करेंगे, एक चीन और एक पाकिस्तान, बाकी सब की करेंगे और सब्तर देशों की हमने मदद की और इन देशों की गरीबी दूर हो गई तो ये सब्तर देश भारत के मित्र हो जाएंगे और इन 70 देशों की मदद से संयुक्त राश्ट महासभा में हमको तीन प्रस्ताव पारित कराने हैं जो भारत के लिए बहुत जरूरी है पहला प्रस्ताव पारित कराना है कि 1962 में चीन ने हमारी जितनी जमीन चीन लिया था वो सारी जमीन हमें वापस चाहिए वो 72,000 वर्ग मील है और संयुक्त राश्ट में इस प्रस्ताव को पास होने के लिए 70 वोट की जरूरत है और हम 70 देशों को मदद लेके ये काम कर पाएं दूसरा प्रस्ताव है कि पाक उप्नुपाइंट काश्मीर हमारा है और हमें वो वापस चाहिए और पाकिस्तान उसे हमें वापस करें ये संयुक्त राश्ट में प्रस्ताव कराना और तीसरा प्रस्ताव कराना है कि पाकिस्तान में आतंक वादियों के जो केंडर चल रहे ह इन आतंकवादियों के चेंद्रों को या तो सायुप्तिराष्ट संग की सेना जाकर खतम करें नहीं तो भारत की सेना जाएगी और इनको खतम करेंगी कि क्योंकि इन अतंकवादी केंद्रों में जो आतंकवादी तयार हो रहे हैं वो भारत को आकर तकीस ले Emperor कुछ आते हैं मारकर चले जाते हैं और हम सिर्फ देखते रह जाते हैं यह नाकामी और ये नपुन सकता हमें इस देश की खतम करने और इसके लिए सहयुक्त राष्ट की मदद लें और सहयुक्त राष्ट में 70 देश अगर हमारे समर्थन में प्रस्ताव करते हैं तो ये तीनों काम हम कर पाएंगे और इनी 70 देशों की एक बार और मदद लेंगे कि अंग्रेजों ने भारत से 200 सार उमें जो पैसा लूटा है वो सारा पैसा हमें वापस लेना है वो हमारी संपत्ती है देश की संपत्ती है अंग्रेजों ने भारत से कोहिनूर हीरा लूटा जो महराजा रंजीत सिंग के खजाने में था अंग्रेजों ने कोहिनूर जैसे साड़े चार हजार हीरे लूटे हैं बहुत कीमती हीरे हैं जिनकी आज लापों करोणों रुपई की कीमत है अंग्रेजों ने महराजा रेंजीत सिंग का सोने का सिंधासन नूटा है जो आज भी अंग्रेजों के लंदन के म्यूजियम में रखा हुआ है ये हमें वापस लाना है क्योंकि वो हमारी संपत्ति अंग्रेजों ने दिल्ली से एक सोने का सिंधासन लूट कर लिया था मयूर सिंधासन उसको कहते हैं शाह जहां जिस पर कभी बैठा करता था वो भारत की संपत्ती है उसे वापस लेना हमारे देश में एक सोमनाथ का मंदिर था उसका सोने का धर्वाजा अंग्रेजों ने लूटा है ये भी वापस लेना है एक अंग्रेज आया था रॉबर्ट क्लाइब जिसने 1757 में पानी के 900 जहाज भरकर सोने के सिक्के भारत से लूटे थे ये सारे हमें वापस लेने हैं क्योंकि ये हमारी संपत्वी और ऐसी पूरी संपत्वी का हमने हिसाब निकाला वो करीब साड़े चार सो लाग करोड की है ये अंग्रेजों से वापस लेनी है इसके लिए सेंगत राष्ट की मदद चाहिए और अंतराष्टी अदालत में हमें मुकदमा भी लड़ना है इसके लिए और उस मुकदमे की तैयारी के लिए अभी से हमने दस्तावेज इकटे किये है हजारों की संख्या में जिनको हम यूए इस्तेवाल करेंगे इस लड़ाई को जीतने अंग्रेज अभी ये कहते हैं कि हमने भारत से लूटा कुछ भी नहीं है भारत में ये सब हमें गिफ्ट में दिया हम सित्य करेंगे अंतराष्टी अदालत में कि हमने गिफ्ट में कुछ नहीं दिया ये सब वो लूट कर ले गए जहाँ से और उसी के लिए प्रमान चाहिए और ऐसे कम से कम हमारे पास 20,000 प्रमान है जो ये सित्ट करते हैं कि अंग्रेजों ने भारत से क्या क्या लोटा है और इस लड़ाई को जीत कर साड़े चार सो लाग करोड रुपए वापस लाएंगे इंग्लेंड से और ये पैसा लाएंगे हम सोने के रूप में क्यों लाएंगे सोने के रूप में डॉलर का कोई भरोसा नहीं कब गिर जाएगा और इस्टर्वलिन पॉंड का कोई भरोसा नहीं कब गिरेगा अगर ये साड़े चार सो लाग करोड का सोना हम वापस ले आए अंग्रेजों से तो इस्टर्वलिन पॉंड तो एक रुपए के बराबर आ जाएगा एक ही जटके तो हम इसको सोने में लाएंगे और साड़े चार सो लाग करोड का सोना अगर भारत में लाके हमने रख दिया तो भारत के रुपए की ताकत सारी दुनिया के बजार में पचास गुनी बढ़ जाएगी अभी एक डॉलर में लगबग पचास रुपए हैं फिर एक डॉलर में एक रुपया हो जाए और रुपया डॉलर अगर बरावर हो गया तो हम जो निर्यात कर रहे हैं सारी दुनिया को ये निर्यात की आमंदनी अभी आठला करोड की है रुपया डॉलर बरावर होकर ये आमंदनी चार सो लाख करोड की हो जाएगी और अगर 4. rouge क्रोंड की निर्यात की आमंदनी हम हर साल कर पाए तो हम ऐसे देश बनेंगे जो चीन और अमेरिका से भी आगे होंगे ना चीन हमारा मुकाबला कर पाएगा ना अमेरिका और अगर चीन और अमेरिका को हमने पीछे कर दिया तो भारत दुनिया का विश्व गुरू बनेगा और सबसे समरुद्ध शाली राष्ट्र, सबसे बैमव शाली राष्ट्र, सबसे संपत्य शाली राष्ट्र होगा ये भारत को फिर से विश्व गुरू बनाना पहले ये भारत सोने की चडिया था अब भविश्य में इसको सोने का शेर बनाना अब दुबारा इसको सोने की चड़िया नहीं बनाएंगे क्योंकि ये सोने की चड़िया था इसलिए लूट लिया विदेशियों ने अगर शेर होता तो कोई छू के देखता इसको और एक बड़ी क्रांती होने वाली है कि जब रूपया डॉलर बराबर होगा तो भारत के चार करोड नागरिक जो विदेशों में रह रहे हैं ये सब वापस आ जाएंगे क्योंकि ये भारतवासी जो विदेश गए वो इस लालच में गए कि एक डॉलर में 50 रूपया है अगर एक डॉलर में एक रूपया हो गया तो वो जट नहीं मारेंगे अमेरिका में वापस आ जाएंगे और ये वापस आएंगे तो इनका दिमाग देश के लिए काम में आएगा आप सोचो नासा नाम की अमेरिकन संस्था में 36 प्रतिशत वैग्यानिक भारत के हैं अगर ये सारे वापस आ जाएंगे तो नासा जैसी हम 20 संस्थाएं बना सकते MIT नाम की अमेरिकन टेकनोलोजीकल इंसिट्यूट है Massachusetts Institute of Technology वहां 43 प्रतिशत इंजिनियर भारत के हैं ये सब वापस आ जाएं तो MIT जैसी हम 20 संस्थाएं बना सकते Silicon Valley भारतवासियों के दम पर चलती है अगर सारे भारतवासी आ जाएं तो हम भारत में Silicon Valley बना सकते Microsoft जैसी American company भारतवासियों के दम पर खड़ी हैं अगर ये वापस आ जाएंगे तो Microsoft हम बना सकते दुनिया में सबसे ज़्यादा तक्नी की विकास भारत के दिमाग से निकला है वो तक्नी की विकास को हम भारत में वापस ला सकते हैं भारतियों को वापस ला के और एक काम और होने वाला है कि अगर रुप्या डॉलर बराबर हो गया तो भारत में किसी भी नागरिक को टैक्स लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि एक्सपोर्ट की इंकम इतनी हो जाएगी कि टैक्स की इंकम तो उसके सामने बिल्कुल छोटी है अभी हम टैक्स से 21 लाख करोर की कमाई करते हैं और अगर हम रुपिया डॉलर को बराबर करने तो एक्सपोर्ट की आमन नहीं 400 लाख करोर की है तो टैक्स लेने की तो जरूरत ही नहीं तो टैक्स सारे माफ किये जा सकते हैं और टैक्स माफ हो गए तो भारत का सामन दुनिया में सबसे सस्ता बनेगा और सारी दुनिया के बाजार पे हम चा सकते हैं जैसे अभी चीन चा गया है सारी दुनिया के बाजार में वैसे ही अगले पाँच साल बाद भारत चा सकता है सारे बाजार चीन आज सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहा है क्योंकि उसके सामन सस्ते हैं हमारे सामान भी सस्ते हो सकते, अगर income tax हम खतम करें, central excise खतम करें, central sales tax खतम करें, toll tax, road tax, आधी tax खतम करें, हमारी चीज़े भी सस्ते होंगे, मैंने calculation किया, कि सारे tax अगर हम खतम कर दें, तो petrol मिलेगा 12 रुपए लीटर, सारे tax खतम हो जाए, तो डीजल होगा 7 रुपए 80 पैसे लीटर, सारे tax खतम हो जाए, तो रसोई गैस का सिलिंडर 14 रुपए का, सारे tax खतम हो जाए, तो नमक मिलेगा 50 पैसे किलो, सारे tax खतम हो जाए, और आपको 100 रुपए का रेल का टिकेट खरीद ना पड़े, तो वो हो जाएगा 22 रुपए का, tax खतम हो, और बस का 100 रुपए का टिकेट वो हो जाएगा 27 रुपए का, tax सारे खतम हो जाए, और भारत से अमेरिका जाना हो, और वापस आना हो, तो अभी जो टिकेट है वो लब्दे हजार का है, वो हो जाएगा फिर 12-13 रुपए, हर चीज सफ्ती हो जाएगा, हमारे देश के जो इंजिनियर तयार हो रहे हैं, IIT में, उनको tax के चक्कर में 5 लाख रुपए खर्च करना पड़ता है, 5 सारी की पढ़ाई में, पैक्स खतम हो जाएगा तो ये पढ़ाई 50,000 में हो जाएगी, अभी 40 लाख रुपए में M.B.D.S.M.D. होता है, पैक्स खतम हो जाएगा, तो 4 लाख में हो जाएगा, सारी चीज़े सस्ते होंगी, महगाई कम होगी, आमंदनी बढ़ती जाएगी, और अगर महगाई कम होकर हम आमंदनी बढ़ा सके, गाउं-गाउं में सौसो उद्योग लगाके लोगों को रोजगार दे सके, बेकारी कम करा सके, महगाई बेकारी कम होई तो गरी भी कम होगी, और ये तीनों बड़े काम अगर हम कर पाए, तो भारत देश में स्वर्ग त कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक जमाना आएगा कि अमेरिकी लोग भारत में आकर नौकरी मांगेंगें, जब रुपया और डॉलर बराबर हो जाए, एक जमाना था जब यहां तक्षिला और नालंदा जैसे विश्व इद्याले थे, और दुनिया के हजारो लोग यहां पढ़ने आएगे, हमें कहीं नहीं जाना पुड़ेगा, लोग यहां आएगे, और भारत के पास बगवान के दिये हुए सभी तरह के संसादन हैं, भारत के पास पूजी भी आजाएगी, टेकनालोजी भी आजाएगी, और भारत के महनती लोग, दिमाख वाले लोग विकास के काम में लग जाएंगे तो भारत तो दुनिया में विशुगरू हो ही जाएगा ऐसा सपना लेकर हम भारत स्वाबिमान का यह अवियान चला रहे हैं आप यह कहींगे अभी तो यह सब सपना है हाँ अभी तो यह सपना है चार साल के बाद हकीकत बनेगा और दुनिया में हर हकीकत एक दिन पहले तक सपना ही होती है एक दिन बाद का सपना हकीकत में बदल जाता है एक जमाना था 1942 में जब महात्मा गांदी सपना देख रहे थे कि भारत आजाद होगा और 1947 में वो हकीकत बन गया एक सपना था जब हम सोचते थे कि जम्मू कश्मीर, हैदराबाद, जूनागर, भोपाल और ट्रावन कोर की रियासतें भारत में मिल जाएंगी क्योंकि ये पांच रियासतें बोलती थी कि हम पाकिस्तान में जाएंगे आप याद करिए 1947 पंद्रे अगस्त का दिन जब पूरे देश में पांच रियासतों की गोश्रा हुई थी कि हम तो पाकिस्तान में मिल जाएंगे तब हमारे देश में सरदार बल्लब भाई पतेल ने सपना देखा था कि इन सब रियासतों को भारत में मिलाना है और उन्होंने एक दिन मिला के दिखा दिया एक दिन पहले सपना अगले दिन में हकीकत बना ऐसे ये एक जमाना था कि दुनिया में लोग ये सपना मानते थे कि पूर्वी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी दोनों मिलकर एक हो जाएंगे आज ये सपना हकीकत बन चुका है दोनों देश मिलकर एक हो चुके एक जमाना था दुनिया के लोग इसको सपना मानते थे कि सोवियत संग नाम का देश कभी तूप सकता है लेकिन आज सोवियत संग जैसा शक्तिशाली देश 17 हिस्वा में टुकड़े टुकड़े हो गया है एक जमाने का सपना आज हकीकत में बदल चुका है एक समय था जब कोई सोचता नहीं था दुनिया में कि यूरोप के देश मिलकर एक कॉमन करिंसी बनाई है लेकिन आज यूरोप में कॉमन करिंसी है जिसको यूरो डॉलर कहते है वो एक सपना था आज हकीकत एक समय था जब लोग कहते थे कि ये सपना है कि यूरोप के देश मिलकर एक सामान ने पार्लिमेंट बना ले common parliament बना ले लेकिन आज वो हकीकत बन चुका है यूरोप में common parliament बन गई है और अब तो common army बनने जा रही है दुनिया के सब सपने एक दिन पहले तक ऐसे ही होते हैं और एक दिन बाद हकीकत में वगल जाते हैं आज ये सपना है हमारा कि हम 328 लाग करोड़ रुपई विदेशों से वापस लाएंगे कल ये हकीकत बनेगा आज हमारा सपना है कि हम भय भूख ग्रश्टाचार सब को बिटाएंगे कल ये हकीकत बनेगा आज ये सपना है कि भारत में हर व्यक्ति को निरोगी बनाएंगे कल ये हकीकत में बनेगा आज हमारा सपना है हर बच्चा पढ़ेगा इस देश में पढ़ने का अधिकार सब को मिलेगा समान लूप से कल ये इस हकीकत बनेगा तो हम सपना देख रहे हैं और इसी को हकीकत में बदलने के लिए भारत स्वाबिमान का संविठन हमने बनाया है आप बोलेंगे हम इसमें क्या मदद कर सकते हैं मैं आपसे एक मदद की अपेक्षा लेकर आया हूँ ये भारत स्वाबिमान के संविठन को पांच करोड मेंबर्स की जरूरत है हर मेंबर हमारा दस और मेंबर बना दे तो पांच करोड का लक्ष पूरा होता है और पांच करोड अगर हमारे मेंबर हो गए तो पचास करोड लोगों तक हमारा विचार पहुंच जाएगा और चार सो से दादा संसद संसद में आ जाएंगे और वहां से ये हमारी शुरुआत हो जाएगी सपने को पूरा करने आप हमारे मेंबर बने दर्दस और लोगों को प्रेजित करें वो भी हमारे मेंबर बने और वो दर्दस और दर्दस को प्रेजित करें इस तरह की हमें आपसे मदद की अपेक्षा है और मैं आखरी बात आपसे कहूंगा कि इस अभ्यान में आप जल्दी से जोड़ जाए तो चार सार बार जब यह हकीकत बनेगा सपना तो सारा यश आपको मिलेगा क्योंकि सन्यासी कभी यश नहीं लेता सन्यासी को यश की जरूरत ही नहीं होती वो तो यश लोगों में बांचते था तो यश आपको मिलेगा करवाने वाला तो यश वर है यश की प्राप्ति आपको होगी और मुझे कई बार ऐसा लगता है कि आप इस अभ्यान में जरूर मदद करेंगे क्योंकि हम और आप पुराने समय के बिछुड़े हुए ही लोग है जो 1857 में कभी इकठे हुए थे नाना साथ तेश्वा के नाम से जासि गिरानी के नाम से पात्या टोपे के नाम से नाना फरनवीस के नाम से वासदेव वनवन फरके के नाम से 1857 में हमी शायद रहे होंगे जिनोंने गोरे अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी अब बगवान ने फिर हम को भेजा है इन काले अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ने चली और मैं आपसे विनम्ता पुर्वत यह कहने आया हूँ कि एक सन्यासी जब कोई सपना देखता है ना भगवान भी उसको पूरा करा देखा 5857 में एक सन्यासी हुए परम पुझनी स्वामी दयानंद सरस्वते उन्होंने देश की आजादी का सपना देखा और ईश्वर ने वो सपने को पूरा कराने के लिए 7,32,780 करांपिकारियों को भेजा इस देश में जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ते लड़ते अपनी जान दी और देश को 15,47 को आज़ाद कराई ऐसी एक सन्यासी थे समर्थ हुरू रामदास उन्होंने एक सपना देखा और अंग्रेजेब नाम का एक बहुत ज्यादा जुल्म ढ़ाने वाला मुगल साशक था जो हिंदों के मंदिर तोड़ता था हिंदों को मुसल्मान बनाता था जबरजस्ती धरम परिवर्टन कराता था हिंदों के कर लगा दिया था उसमें जजिया कर समर्द गुरु रामदास ने उस समय सपना देखा कि ये मुगल साशक औरंग जेब का तो साशन खतम होना ही चाहिए तो इश्वर ने उनकी सपने को पूरा करने के लिए दो महांज करांतिकारियों को भेजा इस देश में एक थे छत्रपती शिवाजी जो दक्षन भारत में आये और एक थे गुरु गोविंद से जो उत्तर भारत में आये गुरु गोविंद सिंग ने औरंग जेब से उत्तर भारत में लड़ाई लड़ी और छत्रबती शिवाजी ने दक्षिन भारत में लड़ाई लगा परिणाम ये हुआ कि 1707 में औरंग जेब का साशन पूरे भारत से खतम हो गया और औरंग जेब भी मर गया सन्यासी का सपना ऐसा होता ऐसे ही सन्यासी ते स्वामी रामानंती जिनों ने 1947 में ये कहा था कि हैदराबाद रियासत को हम पाकिस्तान में जाने नहीं देंगे इसको भारत में ही रखेंगे और इस सपने को पूरा किया सरदार पटेल में हैदराबाद रियासत को भारत में मिला जिया तो सन्यासियों के सपने तो भगवान भी पूरे कराता है। अभी एक सन्यासि है परम्पुजिनी स्वामी राम देव जी उन्होंने सपना देखा है। और इसलिए अब तक 50 लाख लोगों को मेंबर बनवा दिया ईश्वर में साड़े चार करोड़ लोग आराम से मेंबर बनेंगे अगले चार साल में और ये सपना पूरा होगा 2014-15 में जाकर आप सब इस सपने को पूरा करने में हम सब को मदद करेंगे और आपके जीवन को सार् करता हूं धन्यवाद देता हूं कि आप इतनी देर यहां बैठे आपने मेरी बातों को द्यान से सुना मेरा निवेदन है कि जो बाते मैंने आप से कही है वो बाते आप अन्य अन्य लोगों तक पहुंचाए और ये जो बाते मैंने आप से कही है इन सब बातों की हमने कुछ CD बनाई है 70 घंटे की CD 4 CD मेरे साथ में लेके आया हूं हमारे जो सन्लक्षण भाई अशोग जी मेरे बगल में बैठे हैं यहीं बटेंडा में रहते हैं मैं इनको वह चार CD देके जाऊंगा आप इनसे कॉपी करवा करवा के लेके रहना किसी भी CD पर मेरा कॉपी राइट नहीं है, सब को कॉपी करने का कम्प्लीट राइट है आप सीडी की 500 कॉपी बनाएं, 1000 कॉपी बनाएं 10,000 कॉपी बनाएं, मुझे कोई आपती नहीं है मैं चाहता हूँ, कहा हूँ गली गली घर घर ये विचार पहुँचे एक सीडी है, चिकितसा के विशय में, जो मैं आपको बता रहा था कि घर में ही हर बीमारी का इलाज कैसे किया जाए इसके अलावा तीन सीडी और हैं, भारत स्वाविमान के अलग अलग विशयों पर तो वो आप ले लेना, अशोव भाई से, वो आपको कौपी करा करा के देते रहेंगे और इन सीडी ओं को आप आगे कौपी कराते रहना, सब को बाटते रहना मैं मानता हूँ कि भारत में ग्यान पर किसी का अविकार नहीं होता हमने ग्यान कहीं से एकठा किया आपको दे दिया आप किसी और को दे दे और वो किसी और को दे दे यही हमारी भावना है तो आप सीडिया कौपी कराएं गाओं काओं गली गली बाटें और जल्दी से भारत स्वाभिवान का विचार घरगर तक पहुंचे और यह क्रामती पूरे देश में सफन हो इस भावना के साथ बहुत आवाद बहुत धन्यवाद मैं बोलूगा भारत मता की आप सब बोलें के जै भारत मता की जै भारत मता की जै भारत मता की जै बंदे मात्रम बंदे मात्रम